अस्सलाम वालेकुम। Machine Learning के इस ट्यूटोरियल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। और इस ट्यूटोरियल में या इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि decision tree classifiers क्या होते हैं और उसको कैसे python को यूज़ करते हुए scikit-learn की library को यूज़ करते हुए कैसे इंप्लीमेंट करना है। तो टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं, देखते हैं कैसे करना है। अ, सबसे पहले मैं आपको डेटा सेट दिखा देता हूँ कि decision tree में हम क्या करते हैं। ये हमारा डेटा है, हमने चिल्ला के डेटा में ये कलेक्ट किया था जब Machine Learning की हमने वर्कशॉप की थी, जिसका लिंक आपको ऊपर नज़र आ रहा होगा। अब यहाँ पे ये यहाँ पे आपको लिंक नज़र आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखें कि हमारे पास एक दो तीन न्यूमेरिक वेरिएबल्स हैं, एक जेंडर का बूलियन ऑपरेटर आप कह लें, बूलियन नहीं इसे हम कहेंगे, या आप ये कह लें कि दो कैटेगरीज का जो है यहाँ पे ये वाला वेरिएबल है। Then likeness है हमारे पास, ये हमारा आउटपुट है और ये चार हमारे फीचर डेटा सेट हैं। लेकिन हम चार के चार को नहीं पहले देखेंगे, पहले हम दो को देखेंगे, फिर हम चार के चारों को देख सकते हैं। आ, कैसे करना है इसको, बड़ी सिंपल सी चीज़ है, आप मेरे साथ करते रहेंगे तो आपको समझ आ जाएगी, बड़ा इजी है। यहाँ पे सबसे पहले हमने क्या करना है, library इंपोर्ट करनी है। कौन सी library इंपोर्ट करनी है, I will show you and then we will import our data set inside this library. अब होगा क्या कि सबसे पहले इंपोर्ट पांडास एस, यहाँ पे लिखते हैं import libraries, import pandas as P D. ये करने के बाद हम करेंगे, हम बनाएंगे P D dot read C S V करेंगे और इसके अंदर हम अपना जो डेटा है M L data dot C S V, उसे मैं M L data dot C S V इसे हम इंपोर्ट करेंगे। इंपोर्ट करने के बाद इसको डेटा फ्रेम का नाम दे देंगे। अब आप सोच रहे होंगे यहाँ पे इसको मैं फूड का नाम नहीं देता, बिरयानी का नहीं देता, क्यों नहीं देता? क्योंकि जब आप मॉडलिंग करते हैं तो कोशिश करें जहाँ, जहाँ पे आपका एक दफ़ा हाथ सेट हो जाए वो सेम वही डेटा फ्रेम दें। फिर आपको क्या करना पड़ेगा, सिर्फ सेम स्क्रिप्ट को कॉपी करेंगे और आपका सारा कोड चल जाया करेगा। I will show you in later videos how to do that. तो इसको हम देख लेते हैं कि ये डेटा सेट में क्या क्या है। मैंने इस डेटा सेट को हेड किया लेकिन नहीं चला because I didn't choose my kernel. अब इसको शिफ्ट एंटर करता हूँ तो ये डेटा सेट मेरे पास आ जाएगा जिसमें ये चार वेरिएबल्स हैं फीचर्स के और एक हमारे पास आउटपुट का है। लेकिन हम क्या करते हैं, सबसे पहले काम हमने जेंडर को ना डमीज वेरिएबल में कन्वर्ट कर लेना, या मेल को हमने कह देना है वन और फीमेल को हमने कह देना है ज़ीरो। इसको करने के लिए हमने क्या करना है, बीच में रिप्लेसमेंट करनी है डेटा फ्रेम के, ठीक है। जेंडर वाले कॉलम में करनी है हमने, ठीक है, और जेंडर वाले कॉलम को हमने कर देना है अपडेट। कैसे, डी एफ, ये आप देखिएगा बड़ा इजी सा है कि मेल या यहाँ पे करना है जेंडर, जेंडर करने के बाद डॉट रिप्लेस का फंक्शन लगाना है। डॉट रिप्लेस के बाद कौन सी चीज़ रिप्लेस करनी है, मैं कहता हूँ कि मैंने मेल को रिप्लेस करना है किसके साथ, कॉमा वन के साथ, ठीक है।
इससे रिप्लेस हो जाएगा मेल का कॉलम। और अगर इसको मैं पेस्ट करके यहाँ पे फीमेल और फिर यहाँ पे ज़ीरो कर देता हूँ तो ये फीमेल जो है वो ज़ीरो में हो जाएगी कन्वर्ट। तो हम इसको चेक भी कर लेते हैं कि हमने जो कन्वर्जन की है वो हो गई है। तो आप ये देखें कि यहाँ पे जेंडर मेल आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे टेल लगाऊँ हेड की बजाय तो आप ये देखें कि ज़ीरो भी आ रहा है। जहाँ पे फीमेल थी वहाँ पे ज़ीरो आ गया, बाकी मेल का वन हो गया। ऑटोमेटिक ये हमने सिस्टम लगा दिया। क्यों? क्योंकि decision tree classifier के अंदर हम क्या करते हैं, जैसे हमने लीनियर रिग्रेशन और मल्टीपल लीनियर रिग्रेशन में हमने यहाँ पे कॉन्टीन्यूस वेरिएबल था हमारे पास और पीछे भी सारे कॉन्टीन्यूस थे। अब यहाँ पे हमारे पास एक कैटेगोरिकल वेरिएबल या डिस्क्रीट वेरिएबल है, ठीक है। इसको डिफाइन करने के लिए हमें decision tree classifier का यूज़ करना पड़ता है। ये कहाँ पे यूज़ होती हैं ये आज के हम जूम के सेशन में देखेंगे, but for now you have to actually look into it कि हमने किस तरीके से कोई भी कैटेगोरिकल वेरिएबल या क्लास को हमने जो है वो डिफाइन करना है। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, हमने फीचर्स एंड आउटपुट का डेटा सेट बना लेना है, selection of input and output variables, ठीक है। ये बनाने के बाद हमने क्या करना है, एक्स के इक्वल रख लेना है डी एफ, और इसमें से मैं चाह रहा हूँ कि मैं वेट एंड जेंडर को रख लेता हूँ, ठीक है। और दूसरे में y is equal to D F, इसके अंदर रखना है सिर्फ और सिर्फ हमने क्या, लाइकनेस। ये डेटा सेट हमें बताता है कि अगर एज, हाइट और वेट ये और मेल या फीमेल हैं जो हमने डाटा कलेक्ट किया था तो उनको पकौड़ा पसंद है, बिरयानी पसंद है या समोसा पसंद है। तो इसको हम दो बना लेते हैं। अब यहाँ पे एक एरर है इस चीज़ में, वो कौन सी एरर है, आप वीडियो को पॉज करें और मुझे बताएं कि ये वाली एरर है। पॉज नहीं किया ना करें, ये ले मैं बता देता हूँ। यहाँ पे एक्स और वाई को हमने इस तरीके से डिफाइन कर लिया। हमारा एक्स में वेट और जेंडर है, सिर्फ वेट एंड जेंडर, ये दो हमने निकाल दिए हैं, ठीक है। ये अभी हमें नहीं चाहिए, ये हमने कब यूज़ करने में आपको बताऊंगा। देन हम एक्स को भी देख लेते हैं कैसा सेट हो गया हमारा। एक्स में वेट एंड जेंडर आ गया, ठीक है। और वाई डॉट हेड अगर करें, स्मॉल वाई है, बिरयानी वगैरह आ गई, ठीक है। यहाँ पे हमारा डेटा जो है वो सेट हो गया। अब हमने Machine Learning algorithm लगाना है, ठीक है। Machine Learning algorithm लगाने के लिए हमें सबसे पहले फ्रॉम scikit-learn library से हमें ट्री वाले मॉड्यूल से इंपोर्ट करना पड़ेगा किसको, हम मैंने आपको बताया कि decision tree classifier, उसको हमने इंपोर्ट करना है। इसके बाद हमने करना है यानी create and fit our model. मैं एक ही लाइन में इसे क्रिएट एंड फिट कर लेता हूँ, मॉडल के इक्वल रख के इक्वल टू, ये वही चीज़ें हैं जो हमने लीनियर रिग्रेशन में की हैं। यहाँ पे लिखता हूँ decision tree classifier ये हमने लगा लिया। लोग क्या करते हैं, बाद में मॉडल डॉट फिट करते हैं और यहाँ पे लिखते हैं एक्स कॉमा वाई। मैं कहता हूँ कि आपको मॉडल को इस तरीके से भी फिट कर सकते हैं, but the thing is it's better if you know कि यहाँ पे एक लाइन में ही हम कर दें, क्योंकि जितनी लाइंस ऑफ कोड्स कम होंगी आपको उतना ज़्यादा मज़ा आएगा। ठीक है, ये हमने कर लिया जनाब मॉडल। अब मॉडल तो हमने कर लिया, अब इसी के अंदर ही हम प्रेडिक्शन कर सकते हैं। ठीक है, प्रेडिक्शन कैसे करनी है वो मैं आपको बता देता हूँ कि आप देखें हमारे पास वेट और जेंडर की बेस पे आगे आना था। अब कोई भी वेट दें और जेंडर दें तो आपको प्रेडिक्शन आनी चाहिए। कैसे? मैं यहाँ पे कहता हूँ मॉडल डॉट प्रिडिक्ट, ठीक है, इसके बाद छोटी ब्रैकेट लगाने के बाद टू डायमेंशनल एरे देनी है हमने। मैं कहता हूँ कि एटी ईयर्स का अगर कोई बंदा है मेल, तो उसका क्या उसे पसंद होगा। मैं ये सारे कोड को रन करता हूँ तो आप देखें ये कह रहा है हमारे डेटा के बेस पे उसे बिरयानी पसंद होगी। तो आप देखें कि Machine Learning का एल्गोरिथम ये सिर्फ तीन लाइंस ऑफ कोड में लिखा जाता है। You don't need to actually work on different things. अगर मैं कहूँ कि तेईस साल की अगर फीमेल है हमारे पास तो उनको क्या पसंद है, तो बिरयानी पसंद है। ठीक है, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया तो वीडियो को पॉज करें और मुझे बताएं कि हाँ जी यहाँ तक क्लियर है। आप इसकी थ्योरी जो है वो हम शाम को देखेंगे, जो हमारा लेक्चर है, अब तक बताएं कि इतना क्लियर है या नहीं। वीडियो को पॉज करें और मुझे बताएं। तो यहाँ तक आपने देख लिया कि कितना ईजी है किसी भी मॉडल को रन करके प्रेडिक्ट करना। इस ट्यूटोरियल के एंड पे या इस वीडियो के एंड पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि decision tree classifier हम किस तरीके से इम्प्लीमेंट करते हैं और इसके पीछे बेस थ्योरी क्या है। लेकिन उससे पहले यहाँ पे हमने एल्गोरिथम अपना अप्लाई कर दिया। नाउ द थिंग इज़ कि हमने एक्यूरेसी कैसे चेक करनी है, ये आपको पिछली असाइनमेंट में भी मैंने कहा था, how to measure the accuracy of our model. कैसे करनी है चेक, उसको देखने के लिए हमें कुछ लाइब्रेरीज यूज़ करने पड़ेंगे और हम यहाँ पे जो मेथड यूज़ करेंगे that is split data into test and train, eighty by twenty rule. ठीक है, ये मैंने आपको पिछली वीडियोस में बताया। अब होता क्या है कि हमने from sklearn library dot model selection, इसमें से हमने इंपोर्ट करना है। क्या इंपोर्ट करना है आपको पता है, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट। ट्रेन पहले आना है, टेस्ट बाद में आना है। ठीक है, एंड then from sklearn हमने मैट्रिसेस में से इंपोर्ट करना है एक्यूरेसी स्कोर। अब आपको समझ आ गई होगी जो कल वाले लाइव सेशन में मैंने आपको बताया था कि मैट्रिसेस क्या होते हैं, आर स्क्वायर क्या आता है, मीन स्क्वायर क्या आता है और बाकी सारी चीज़ें कौन कौन सी हैं। अब एक्यूरेसी स्कोर के लिए हमने जो इसमें पैरामीटर यूज़ करना है वो हम देखते हैं। उससे पहले हम करते हैं एक्स्ट, हम ट्रेन और टेस्ट में स्प्लिट करते हैं। ठीक है, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट को हमने लगाया, हमने एक्स में से और वाई में से, कैपिटल एक्स और स्मॉल वाई में टेस्ट साइज जो हमने रखना है हमने जो टेस्ट अंडरस्कोर साइज़ रखना है वो है 0.2, यानी ये बता रहा है हमें कि इसमें से जो है 80% जो है हमने रखना है ट्रेनिंग डेटा एंड 20% हमने क्या रखना है, ये आप मुझे ज़रा 20% क्या हमने रखना है ये मुझे ज़रा टेक्स्ट करें ऑडियो टेलीग्राम के ऊपर, ताकि मुझे पता चले कि आप देख रहे हैं। नाउ द थिंग इज़, इसमें से हमें चार डेटा सेट मिलेंगे, हम उनको नाम देते हैं एक्स अंडरस्कोर ट्रेन, एक को दे दिया, दूसरे को दे दिया X underscore test, Y underscore train comma Y underscore test, ये हमने इनको नाम दे दिया। अब ये सारे नाम देने से हमें क्या फ़ायदा होगा? द थिंग इज़ कि आपने डेटा तो स्प्लिट कर दिया, लेकिन यूज़ कैसे करना है उसके लिए हमें ये नाम देने पड़ते हैं। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, क्रिएट अ मॉडल। हमने करना क्या है, हमने थ्योरी जो मैंने कल आपको बताई थी कि टेस्ट डाटा को रन करके प्रेडिक्टेड वैल्यूज़ को हमने एक्चुअल वैल्यूज़ के साथ कंपेयर करना है। कौन सा टेस्ट डाटा और कौन सी प्रेडिक्टेड वैल्यूज़, जस्ट लेट हम ट्राई करते हैं देन देखते हैं। मॉडल हमने एक बनाया यहाँ पे, इसको हमने नाम दे दिया decision tree classifier का, इसको डॉट फिट किया हमने किस चीज़ पे, या आप इसको सेकंड स्टेप में भी कर सकते हैं जैसे मैंने आपको पहले बताया था। यहाँ पे मैं बोलूँगा फिटिंग अ मॉडल। फिट करने के लिए मॉडल को फिट करने के लिए मॉडल को हम मॉडल डॉट फिट लगाएंगे, और ज़ाहिर बात है कि हम ट्रेनिंग डेटा पे फिट करेंगे क्योंकि हमने मॉडल को ट्रेन करना है ट्रेन डेटा पे, ठीक है। हमने एक्स ट्रेन दिया और वाई ट्रेन दिया, ट्रेन हो गया। अब हमने क्या करना है जनाब, हमने प्रिडिक्शन देखनी है, हमने प्रिडिक्टेड अंडरस्कोर वैल्यूज़ देखनी है। कौन सी प्रिडिक्टेड वैल्यूज़ हमने करनी है जो हमारे पास, ये देखें हमने एक्स ट्रेन दिया और उसका वाई ट्रेन हमारे पास आउटपुट आ गई, ठीक है। अब एक्स टेस्ट देना है और वाई टेस्ट वाली वैल्यूज़ नहीं हमने देखनी, हमने वाई की प्रेडिक्शन वैल्यूज़ लेनी है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्रेडिक्टेड वैल्यूज़ के अंदर हम लिखेंगे मॉडल डॉट प्रिडिक्ट करे मॉडल किस चीज़ को, एक्स में जो टेस्ट का हमारे पास वैल्यूज़ हैं, ठीक है, जो 20% हमने टेस्ट के लिए बचा के रखी थी। अगर हम इसको रन करें और यहाँ पे लिखें प्रिडिक्टेड वैल्यूज़, तो ये देखें वो सारी की सारी प्रिडिक्टेड वैल्यूज़ एक्स टेस्ट वाले की हमारे पास आ गई, बिरयानी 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 समोसा बिरयानी, सब डिफरेंट थिंग्स आ गए, ठीक है। अब हमने करना क्या है, स्कोर चेक करना है। स्कोर कैसे चेक करना है, चेकिंग स्कोर। स्कोर चेक करने के लिए हमें सिंपली क्या करना पड़ेगा, स्कोर का हम एक ऑब्जेक्ट बनाते हैं, इसके अंदर सिंपली हमने लिखना है एक्यूरेसी स्कोर। सिर्फ जैसे इंग्लिश में नहीं लिखते कि हाँ जी भाई इसका एक्यूरेसी स्कोर क्या है, हमने करना है वाई अंडरस्कोर टेस्ट, ये जो हमारी एक्चुअल वैल्यूज़ थी वाई टेस्ट को जो हमने स्प्लिट किया था, मतलब आउटपुट जो ओरिजिनल थी ना हमारी ट्वेंटी परसेंट डाटा की आउटपुट वो लिखी और इसको हमने कंपेयर किया प्रेडिक्टेड वैल्यू के साथ, ठीक है। वाई टेस्ट है हमारा एक्चुअल वैल्यूज। अगर हम यहाँ पे वाई अंडरस्कोर टेस्ट को कह दें is equal to actual underscore values, अगर आप इसको एक्चुअल वैल्यूज़ कह दें, ठीक है, ये देखें मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एक्चुअल अंडरस्कोर वैल्यूज़, ठीक है, वाई अंडरस्कोर टेस्ट को हमने एक्चुअल वैल्यूज़ कह दिया, एक्चुअल वैल्यूज़ कह दिया और प्रेडिक्टेड वैल्यूज़ के साथ इसे कंपेयर कर लिया। लेट्स सी हमारे पास स्कोर क्या आता है। तो यहाँ पे एक एरर आ रही है कि इसको आप एक्चुअल वैल्यूज़ में नहीं कन्वर्ट कर सकते, लेकिन ये आपको पता होना चाहिए कि ये एक्चुअल वैल्यूज़ हैं। तो मैं यहाँ पे वाई अंडरस्कोर वैल्यूज़ लिख देता हूँ, वाई अंडरस्कोर टेस्ट यही लिख देता हूँ। और ये देखें हमारे पास जो एक्चुअल स्कोर आया ये पॉइंट सिक्स वन आया है, मतलब सिक्सटी वन परसेंट एक्यूरेट है हमारा model, which is not really bad और एंड नॉट रियली गुड, ठीक है। तो ऐसे इस तरीके से हम किसी भी मॉडल को, डिसीजन क्लासीफायर के मॉडल को चेक कर सकते हैं। आप सिमिलर ये वाला स्क्रिप्ट जो है ये आप लीनियर रिग्रेशन और मल्टीपल लीनियर रिग्रेशन पे भी लगा सकते हैं, but you have to check कि आप किस तरीके से करेंगे, ठीक है। ये आपकी असाइनमेंट है कि एक्यूरेसी स्कोर उन मॉडल्स का कैसे चेक करना है। अब जब आप इसको दोबारा रन करेंगे ना, देखें मॉडल की एक्यूरेसी डाउन या अप हो जाएगी। क्यों? क्योंकि ये रैंडमली रैंडमली असाइन कर रहा है ट्वेंटी परसेंट डेटा को इसमें, क्योंकि हमने यहाँ पे रैंडम, यहाँ पे हमने random state is equal to zero या वन करनी होती है। अब देखें हमने ज़ीरो की है ना, सिक्सटी वन था, सिक्सटी वन था, सिक्सटी वन है, सिक्सटी वन है, सिक्सटी वन है। लेट्स पुट इट वन, अगर ये काम करे तो ये देखें फिफ्टी वन हो गई, फिफ्टी वन हो गई, फिफ्टी वन हो गई, फिफ्टी वन हो गई। तो अगर आप इस कॉलम को लगाएंगे नहीं ना, तो आप देख सकते हैं कि ये वैल्यू चेंज होती जाएंगी हमेशा, ठीक है, क्योंकि ये रैंडमली सेलेक्ट कर रहे हैं डेटा को। अब आपने इतना काम तो कर लिया। नाउ द थिंग इज़ कि ये ठीक है, हमारा मॉडल की एक्यूरेसी हमें पता चल गई कि अच्छा एक्यूरेट है कि नहीं है। मैंने आपको बताया था कि पॉइंट सेवन फाइव से ऊपर हो तो बहुत अच्छा एक्यूरेट है, पॉइंट सिक्स वन से ऊपर या सिक्सटी परसेंट से ऊपर एक्यूरेसी आपकी चल जाती है। लेकिन डिपेंड करता है कि थ्योरेटिकल मॉडल्स आपके क्या कहते हैं और आपका बेसिक नॉलेज कितना है अपने इनपुट और आउटपुट डेटा के रिलेटेड। अब चीज़ ये है कि बहुत सारे लोग परेशान हो जाते हैं जब भी कोई मॉडल को चेक करते हैं कि इसकी एक्यूरेसी नहीं ठीक आ रही, तो उसके लिए अभी आपको डिफरेंट तरीके देखने पड़ेंगे। अब देखें कि ये बार बार रैंडमाइजेशन कर रहा है, ठीक है, और जब भी हम इसको ट्रेन और टेस्ट पे रन करते हैं मॉडल को, तो बार बार हमें ये स्क्रिप्ट लिखना पड़ता है। व्हाट इफ़ मैं अपना मॉडल एक ट्रेन करके रख लूँ? क्यों? क्योंकि जब हमारे पास डेटा थाउजेंड्स ऑफ रोज़ में होगा ना, तो ट्रेनिंग करने के लिए आपको अच्छा खासा मशीन और अच्छा खासा टाइम चाहिए होगा। आप क्या करें, आप अपने मॉडल को ट्रेन करके सेव कर सकते हैं। How to train and save your model. उसके लिए आपने क्या करना है, import pandas as P D, ठीक है। इसके बाद आपने करना है from sklearn dot tree import decision tree classifier. इसके बाद आपने करना है इंपोर्ट जॉब लिब। अगर आपके पास ये library नहीं है तो आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। फिर हमने क्या करना है, मॉडल को रन किया, इसको मैंने कहा decision tree classifier है, ये decision tree classifier आ गया, ठीक है। इसको मैंने डॉट फिट किया किस चीज़ पे, मैं कहता हूँ एक्स कोमा वाई पे। क्यों मैंने ऐसे किया, क्योंकि मैंने चेक करनी थी प्रेडिक्टेड वैल्यू, वो हमारे पास आ गई जितनी भी, but to run our model, to train our model, we need to use the whole data set. इस वजह से मैंने पूरे के पूरे डेटा सेट पे उसे रन किया। फिर मैं क्या करूँगा, जॉब डॉट नहीं जॉब लिब यहाँ लगाने के बाद डॉट डंप करूँगा, कि मतलब इसको एक डस्टबिन में फेंक दो या एक बास्केट में लगा दूँ, क्योंकि इसको हमने मॉडल को डॉट डंप करना है और उसके बाद मॉडल का नाम लिखना है। नाम लिखने के लिए आपको चार पांच चीज़ों का ख्याल रखना पड़ेगा। I will tell you which one. आपने नाम देना सबसे पहले, मैं कहता हूँ यहाँ पे फूडी, फूडी का मैंने नाम दे दिया कि कितना कोई कितना फूडी है, डॉट जॉब लिब, ये आपने करना है क्योंकि जॉब लिब एक मॉडल की आप कह लें कि एक्सटेंशन है। अगर आप ये नहीं लिखेंगे तो आपका मॉडल सेव नहीं होगा। अब जैसे ही आप इसको रन करते हैं तो यहाँ पे देखें आपके पास एक मॉडल आ गया फूडी डॉट जॉब लिब यहाँ पे। तो आप इस तरीके से इस मॉडल को आप स्टोर करने के बाद रन भी कर सकते हैं। एंड आपने इस मॉडल को how to run a stored और save model on our data कैसे करना है, इंपोर्ट कैसे करना है और रन कैसे करना है, दिस इज़ योर असाइनमेंट। बहुत ईजी है, ये आपने मुझे सेंड करनी है, ठीक है। And then we will move towards के होता क्या है decision tree classifier, ठीक है। अगेन हम वही काम करेंगे। यहाँ पे जो हमने एक्स और वाई को सभी को किया हुआ है, हम क्या करते हैं, मॉडल हम इसकी ग्राफ बनाते हैं, ठीक है। ग्राफ कैसे बनाना है, हमने मॉडल अपना डिज़ाइन किया हुआ है जो पिछले में हमने डिज़ाइन किया, इसको दोबारा लिख लेते हैं। Model is equal to decision tree classifier, इसके बाद डॉट फिट, फिट के बाद हमने करना है एक्स कोमा वाई, पूरे का पूरा मॉडल हमने फिट कर दिया। अब हमने करना है ट्री डॉट एक्सपोर्ट, हमने यहाँ पे library पहले इंपोर्ट कर लेते हैं, from sklearn import tree, ठीक है। यहाँ पे अगर हम लिखेंगे ट्री डॉट एक्सपोर्ट, अब हमारे पास ग्राफ आ रहा है, ये हमें एक ग्राफ देगा, ये वाला ग्राफिक इवैल्यूएशन या लुक इनटू what happened, ठीक है। देने के बाद ये वाला आर्गूमेंट लिखा, लिखने के बाद हमने अपना मॉडल का नाम देना है, मॉडल हमारा मॉडल ही है। देने के बाद हमने करना है आउटपुट फाइल अपनी देनी है कि किस में इसके कन्वर्ट करें। मैं कहता हूँ आउट, आउट अंडरस्कोर फाइल, ये होगी जनाब, इसका नाम हो गया, मैं इसको बोलता हूँ फूडी डॉट, हमने इसको डी ओ टी फाइल में कन्वर्ट करना है, ये इसकी एक्सटेंशन है, ठीक है, D O T file dot file में करने के बाद आप अगली चीज़ जो लिखेंगे वो है फीचर्स, फीचर नेम्स, ठीक है। फीचर नेम्स कौन से हैं आपको पता है अच्छे तरीके से, हमने क्या किया हुआ है, एज है, कॉमा हमारा जेंडर है, ठीक है। ये हमारे दो फीचर्स नेम, फीचर नेम्स है, एज और जेंडर। इसको हमने इस तरीके से लिख लेना है, एज और जेंडर को। लिखने के बाद अगली चीज़ क्या हमारे पास आती है, class name, class underscore names. Class names कौन से हैं, हमने सभी को सॉर्टेड कर लेना क्लासों को वाई डॉट यूनिक करने के बाद। अब आपको समझ आएगी कि वाई डॉट यूनिक मैंने यहाँ पे क्यों यूज़ किया है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि वाई के अंदर ना, वाई के अंदर, वाई डेटा सेट के अंदर जितनी भी यूनिक वैल्यूज़ है ना वो सॉर्टेड हो जाएं, ठीक है, ऊपर से नीचे तक सॉर्टेड हो जाएं, ठीक है। इसको करने के बाद मैं कहता हूँ फिर सभी को लेबल कर दो। ये जो जो मैं लिख रहा हूँ ना, ये आप एक दफ़ा देख लें, आपको अभी समझ आ जाएगी कि किस तरीके से मैं क्या क्या चीज़ें लिख रहा हूँ। राउंडेड कर लेते हैं, राउंडेड क्यों करना है हमने, ट्रू, क्योंकि जो वैल्यूज़ हमारी पॉइंट्स में है वो राउंड ऑफ हो जाएं, और फिल्ड कर देते हैं हम पूरे के पूरे ग्राफ को। कैसे, अब ये देखें हमारे पास इसको रन करने के बाद यहाँ पे जॉब हमारी जो है डॉट फाइल बन गई है, फूडी डॉट डॉट। इसको मैं क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद इस पर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ एंड इसको मैं कहता हूँ ओपन प्रीव्यू टू साइड। ये देखें जी, यहाँ पे आपका प्रीव्यू हो गया सारे का सारा ग्राफ। अब क्या होता है देखते हैं इसके अंदर, ये पूरा का पूरा decision tree है, ठीक है। क्या होता है कि ये क्लासेस और if else loop लगाता है कि अगर ये हो गया तो ये हो जाए, ये वाली साइड चल पड़ेगी, अगर ये हो गया तो ये चल जाएगी, इफ और एल्स, ठीक है। फिर उसके आगे इफ और एल्स, फिर इफ और एल्स, फिर इफ और एल्स, फिर इस तरह काफ़ी सारे इफ और एल्स लगते हैं, तो एट द एंड आपके पास एक क्लास आती है। तो ये सारा काम पहले लोग कोडिंग में किया करते थे या हैंड रिटन किया करते थे, but now it's very easy with few lines of codes कि आपने decision tree classifier कैसे बनाना है। और यही decision tree classifier है ये यूज़ होता है फेस टैगिंग में कि अगर आप एप्लीकेशन से किसी चीज़ को स्कैन करें वो किसी एनिमल की है या ह्यूमन की है। यही decision tree classifier use होता है मोस्टली जब आप किसी प्रोडक्ट को सॉर्ट आउट करते हैं, और यही decision tree classifier use होता है जब आपके ईमेल्स स्पैम में जाते हैं या आपके इनबॉक्स में आते हैं। तो डिफरेंट किस्म के आपके if and for loops, if loop and else loops चलते रहते हैं और ये decision tree classifier हो जाता है। आप इस decision tree classifier को गौर से देखें और कोशिश करें समझने की, ताकि आपको पता चल जाए कि इसमें कौन-कौन सी चीज़ें हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देखें कि ये decision tree classifier जो है, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये पूरा एक H T M L file भी ओपन हो जाएगी, ठीक है। आप इसको अच्छे तरीके से मूव भी कर सकते हैं जिस चीज़ के आपने देखना है, ठीक है। तो इस decision tree classifier को अच्छे तरीके से देखें और मुझे बताएं कि आपको इसकी समझ आई कि नहीं आई, ठीक है। चलाने के लिए इसको क्या करना है, इस फाइल को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपने ओपन प्रीव्यू टू साइड कर लेना है और यहाँ पे इन पॉइंट्स पे क्लिक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से decision tree classifier को देखना है। तो ये होता है जी decision tree classifier, जिसमें हम क्या करते हैं, हम डेटा सेट लेते हैं और दो या दो से ज़्यादा पैरामीटर्स को लेने के बाद हम अपनी क्लास डिफाइन करते हैं, बिरयानी की क्लास, दूसरी समोसे की क्लास या किस चीज़ की क्लास है। प्रेडिक्शन भी मैंने आपको बता दी, स्कोर भी मैंने बता दिया, इसको एवेल्युएट कैसे करना है वो भी बता दिया आपको, मैंने ये भी बता दिया कि decision tree classifier दो पैरामीटर्स की बेस पे कैसे चलाना है। Now it's your task to run this in all these four parameters. बहुत ईजी है, सेम वही चीज़ें हैं, एक्स की वैल्यू चेंज हो जानी है। यहाँ पे जहाँ पे आप दो वैल्यूज़ दे रहे हैं ना, यहाँ पे आपको चार देनी पड़ेंगी, दैट्स इट। और कोई मसला नहीं है प्रेडिक्शन वाला, और बाकी सारा कुछ वैसे ही चलना है। आपकी असाइनमेंट्स का मैं वेट करूँगा और decision tree classifiers में कोई भी क्वेश्चन है then we will see in the next Zoom class. Thank you so much, अपना ख्याल रखिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और यूट्यूब के कमेंट्स के नीचे लिखें कि decision tree classifier is clear. Thank you so much, take care, अल्लाह निगहबान।